नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपक बागला है और आज हम भारत के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु का अध्ययन करेंगे, डिस्कस करेंगे, जैसे उत्तरी बिंदु कौन सा, दक्षिणी कौन सा, पूर्वी, पश्चिमी और इसके अलावा और भी कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं और कुछ रेखाओं के बारे में अध्ययन करेंगे। ठीक है, मैकमोहन, डूरंड, रेड क्लिफ और इसके अलावा कुछ और भी। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, अगर भारत के उत्तरी बिंदु की बात करें, जो सबसे भारत का उत्तरी बिंदु है, अगर आपको दिख रहा हो, देखो ये हमारा लगभग बन रहा है भारत का मैप, आपको क्लियर हो रहा होगा, ये भारत है, ओके। और ये मैंने आपको, सॉरी यहाँ से नहीं है, ये यहाँ से, ये ऐसे करके, ऐसे करके, ये ऐसे है, ठीक है जी। तो जो भारत का उत्तरी बिंदु है उसकी हम बात करें तो वह है इंदिरा कॉल। क्या है? इंदिरा कोल। और इसकी लोकेशन देखिए, आइकन दिख रहा है आपको एक, ये ये, ये इसकी लोकेशन है। तो इंदिरा कॉल जो बिंदु है भारत का उत्तरी, वो है यहाँ पर, ओके, याद रहेगा। अगर अब बात करें भारत का दक्षिणी बिंदु, देखिए भारत का जो दक्षिणी बिंदु है ये है अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर है, और उसमें भी जो ये ग्रेट निकोबार, ये कौन सा है? ग्रेट निकोबार। ग्रेट निकोबार जो द्वीप है उस पर है यह ग्रेट निकोबार। ये पूछा जाता है कि जो भारत का अंतिम बिंदु है, अर्थात जो इंदिरा पॉइंट है, वो कौन से द्वीप पर स्थित है? तो इंदिरा पॉइंट है ये, मैंने आपको पहले भी दिखा था। और इंदिरा पॉइंट की लोकेशन है ये, और इस द्वीप का नाम है ग्रेट निकोबार, और इससे ऊपर वाले द्वीप का नाम है लिटिल निकोबार। बात समझ में आ रही है? उत्तरी पूछें तो कहाँ? यस, लोकेशन आपको दिखा दी, ओके। जम्मू कश्मीर, आज की डेट में बोले तो लद्दाख, क्योंकि वो यूनियन टेरिटोरी घोषित कर दिया ना अभी। और दक्षिणी बिंदु कौन सा है बोलिए जरा? यस, इंदिरा पॉइंट। आगे बढ़ते हैं, देखिए, और अगर आपको ये क्लियर हो जाएगा, देखिए लिखा है साफ साफ, ये निकोबार वाला है, लिटिल निकोबार, और ये वाला जो द्वीप है ये है ग्रेट निकोबार, और इसका जो यहाँ बिंदु है ये वाला है कौन सा है? यस, इंदिरा पॉइंट।
अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, अगर ये पूछा जाए भारत का पश्चिमी बिंदु कौन सा है, तो जो पश्चिमी बिंदु है वो है गुजरात के बिल्कुल एंड में, यानी कि जहाँ गुजरात का आखिरी बिंदु है। और इसका नाम क्या है बताइए ज़रा। इसका नाम है सर क्रीक। ये एक अंग्रेज अधिकारी के नाम पर रखा गया, उनका नाम था सर क्रीक। ओके, तो ये हो गया पश्चिमी बिंदु, सॉरी ये हो गया पश्चिमी बिंदु, ये वाला। ओके, तो पश्चिमी बिंदु कौन सा है, रिप्लाई कीजिए। Yes, very good, sir Creek. अगर पूर्वी बिंदु पूछा जाए, सबसे पूर्वी बिंदु, तो हमने देखिए नॉर्थ ईस्ट हमने राज्य पढ़े थे, और अगर हम यहाँ से शुरू करें तो यहाँ से लगभग हमारा ये सिक्किम शुरू होता है, और ये इधर भूटान, और भूटान के बाद ये अरुणाचल प्रदेश ही शुरू हो जाता है। और हमने इसको अच्छे से लर्न किया था, टेक्निक भी बताई थी। ये नागालैंड आ जाएगा, फिर मिजोरम आ जाएगा, फिर त्रिपुरा, और सॉरी मिजोरम और त्रिपुरा, और ये ऐसे करके ये, और इधर है ये बांग्लादेश, ये बांग्लादेश। तो ये अरुणाचल प्रदेश हो गया। तो अरुणाचल प्रदेश का, और अरुणाचल प्रदेश भी अगर बात करें तो ये वाला अरुणाचल प्रदेश, ये यहाँ से ये यहाँ तक, तो यहाँ एक बिंदु है, यहाँ भारत का पूर्वी बिंदु, और इसको बोलते हैं वालांगु। कौन सा बिंदु है? यस, वालांगु, याद रहेगा। यस, तो भारत का पूर्वी बिंदु बताइए जरा। यस, वालांगु। पश्चिमी बिंदु? यस, सर् क्रीक। और उत्तरी बिंदु पूछूं तो बताइए जरा। यस, इंदिरा कॉल। दक्षिणी बिंदु रिप्लाई कीजिए। यस, इंदिरा पॉइंट। इसके अलावा भी कुछ महत्वपूर्ण बिंदु है। देखिए जो महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र में मुंबई साइड में है, आपको सभी को मालूम है। इसको मैंने थोड़ा जूम किया है। और मुंबई के एक्चुअली जो समुद्र है ना, ये अंदर घुस रहा है इसके, ठीक है ना। आपने देखा होगा कहीं दीवार पर लहरें टच होती रहती हैं। और तो यहाँ एक बिंदु है, ये पूछते हैं ये वाला, ठीक है, तो इसको बोलते हैं कोलाबा पॉइंट। क्या बोलते हैं? कोलाबा पॉइंट। तो ये आपको याद रखना है, कोलाबा पॉइंट कहाँ है? यस, महाराष्ट्र में। और महाराष्ट्र में भी कहाँ? यस, मुंबई में। तो ये हो गया हमारा कोलाबा पॉइंट। तो कोलाबा पॉइंट की लोकेशन आपको समझ में आ गई? यस, अब आपको याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अब कोलाबा पॉइंट के बाद अगर हम बात करें, एक पूछते हैं कलीमेरे पॉइंट। तो कलीमेरे पॉइंट देखिए ये लिखा हुआ है कलीमेरे, दिख रहा है, ये कलीमेरे पॉइंट है। और ये वाला जो पॉइंट है ये है ये ये और ये तमिलनाडु राज्य में। हमने राज्य पढ़े थे ना पहली वीडियो में, सारे राज्य हमने पढ़े थे और उनकी लोकेशन को अच्छे से समझा था। तो अगर कलीमेरे पॉइंट पूछे तो तमिलनाडु में, और अगर पेड्रो पॉइंट पूछे तो ध्यान रखना पेड्रो पॉइंट जो है वो है श्रीलंका में। पेड्रो पॉइंट कहाँ है? श्रीलंका में। और श्रीलंका में भी कहाँ? jafna में। देखिए ये है jafna, तो ये है पेड्रो पॉइंट। ओके जी, तो पेड्रो पॉइंट ये रहा, ओके, श्रीलंका में। और कलीमेरे कहाँ है? तमिलनाडु में। ये ध्यान रखना है आपको, पेड्रो जो है jafna में है, ठीक है, और jafna मतलब श्रीलंका का भाग है। अब देखिए एक और चीज़ है, और एक यहाँ पर एक द्वीप है, यहाँ पर ये वाला, ये ये वाला जो दिख रहा है ना, ये ये, ये वाला, ये है पंबन द्वीप। कौन सा है? पंबन द्वीप भी पूछते हैं, अभी बताते हैं क्यों महत्वपूर्ण है ये पंबन। देखिए पंबन द्वीप है, यहाँ पर है रामेश्वर मंदिर, रामेश्वरम, रामेश्वरम मंदिर यहाँ पर है। ओके, रामेश्वर मंदिर यहाँ पर है, और रामेश्वर मंदिर से ही मन्नार तक, और ये है श्रीलंका का मन्नार, ये जो ये वाला, ये ये कौन सा पॉइंट है? यस, इसको बोलते हैं मन्नार, मन्नार। ओके, जब भगवान राम की सेना को रास्ता नहीं मिला तो उन्होंने क्या किया था बताइए जरा? यस, उन्होंने तैरने वाले जो पत्थर थे उसको समुद्र में डाला था। ओके, तो एक्चुअली जो वो आदम का ब्रिज या राम सेतु कहें तो वो यहाँ पंबन द्वीप से लेकर मन्नार तक है, ये ऐसे ऐसे, और आज भी उसका अस्तित्व है। समुद्र में थोड़ा सा गहराई में है क्योंकि स्वाभाविक है उस समय से लेकर करोड़ों साल पहले से लेकर अब तक जो है समुद्र का लेवल जो है बहुत हद तक उठ चुका है, ठीक है, तो अब वो डूब गया लेकिन अभी भी उसका अस्तित्व है। ओके, तो पंबन द्वीप पूछे तो कहाँ है? तमिलनाडु में। अगर पूछा जाए रामेश्वर मंदिर किस द्वीप पर है तो पंबन द्वीप पर। और कहाँ तक जा रहा है ये? यस, मन्नार तक, मन्नार द्वीप। और मन्नार किसका है? श्रीलंका का। क्लियर हो गया? यस, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये, मैं आपको रटा नहीं रहा हूँ, मैं आपको समझा कर मतलब डिस्कस कर रहे हैं हम लोग ताकि आपको याद रहे। अच्छा देखिए, हाँ एक चीज़ और है, ये पूछते हैं पिग्मेलियन पॉइंट कौन सा, पिग्मेलियन पॉइंट। देखिए जो एक्चुअली इंदिरा पॉइंट है ना, जो भी आपको दिखाया था, इंदिरा पॉइंट यानी कि दक्षिणतम बिंदु भारत का, ये वाला, या और अगर देखें तो ये वाला, तो इसी का जो पुराना नाम था, इसी इंदिरा पॉइंट का ही पुराना नाम था पिग्मिलियन पॉइंट। कौन सा? यस, पिगमिलियन पॉइंट। तो ये भी आपको याद रखना है, प्रश्न पूछा जाता है, पिग्मिलियन पॉइंट। तो पिग्मिलियन पॉइंट, यस। और एक चीज़ और याद अगर आप कर लें तो हो सकता है पूछ ले, आप एक याद कर लीजिए छः सात और आठ, छः सात आठ, ये भूमध्य रेखा से लगभग साढ़े आठ सौ या आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर है। छः सात आठ ऐसे याद कर लीजिए, आराम से आपको याद हो जाएगा। ओके, ऑप्शन अगर मिलेंगे तो आप संभवतः सही उत्तर कर देंगे। देखिए अगर हम बात करें तो भारत के जो हैं सोलह राज्य जो हैं पड़ोसी देश से किसी न किसी देश से सीमा बनाते हैं। तो कितने राज्य बना रहे हैं? यस, सोलह स्टेट बना रहे हैं विदेशों से सीमा। ओके, सोलह राज्य विदेशों से सीमा बना रहे हैं। ओके, और अगर इसकी जलीय सीमा पूछे तो जलीय जो सीमा है, जलीय सीमा ये बना रहे हैं सात देशों से। भारत जो है जलीय सीमा बना रहा है कितने देशों से? जलीय सीमा बना रहा है सात देशों से। अब कौन कौन से अभी देखते हैं। देखिए देखिए यहाँ देखिए ये ये भाई ये भारत की जलीय सीमा है और ये पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान से बनाएगा स्वाभाविक है एक। दूसरा ये इधर बांग्लादेश की जलीय सीमा है और इधर भारत की है, तो बांग्लादेश से बनाएगा दो। तीसरा तीसरा देखिए म्यांमार से बनाएगा। देखिए ये म्यांमार के जो द्वीप है यहाँ तक है। ओके, चलिए अभी म्यांमार को छोड़ते हैं, अभी इधर देखते हैं। देखिए श्रीलंका से बना रहा है, अभी हमने पढ़ा ही था जब कलीमेरे पॉइंट पढ़ा था और मन्नार पढ़ा था। तो एक, बांग्लादेश दो, श्रीलंका तीन, और यहाँ एक और देश है मालदीव। ठीक है, तो मालदीव से भी ये सीमा बना रहा है, तो हो गया चार। ओके, और हम बोल रहे हैं कितने? सात। तो देखिए यहाँ क्लियर हो जाएगा, और सात, तो देखिए एक तो ये हो गया पाकिस्तान, दूसरा हो गया बांग्लादेश दो, तीसरा हो गया श्रीलंका सीमा बना रहा है। देखिए ये है मालदीव, यहाँ से जो हमारा लक्षद्वीप है ना, देखिए लक्षद्वीप ये भारत का है, यूनियन टेरिटोरी, और देखिए यहाँ तक इसकी ये सीमा है, ठीक है, तो ये भी बना रहा है। तो चार, अब बचे तीन, अब इन्हीं को ध्यान रखना है, तीन कौन कौन से हैं। देखिए तीन है दरअसल, एक तो है देखिए म्यांमार, देखिए है ना, ये भारत की सीमा एक्चुअली यहाँ तक है, ऐसे करके कुछ दूरी तक होती है, अंतर्राष्ट्रीय रूल है ये। तो या अगर इधर से ना लें इधर से ले लें, देखिए अंडमान निकोबार, अगर हम अंडमान निकोबार ले लेते हैं, देखिए अंडमान निकोबार, देखिए इसके भी द्वीप यहाँ तक फैले हुए हैं, ओके, थाईलैंड के भी द्वीप यहाँ तक फैले हुए हैं, अंडमान का यहाँ तक फैला हुआ है। देखिए तो लाइन से देख लीजिए, तो म्यांमार, म्यांमार से सीमा बनाएगा, म्यांमार से सीमा बनाने के बाद थाईलैंड से जलीय सीमा बनाएगा भारत, और वो कौन सा बना रहा है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ओके। तो म्यांमार, म्यांमार के बाद आएगा थाईलैंड, और थाईलैंड के बाद आएगा इंडोनेशिया। देखिए मलेशिया थोड़ा अंदर को घुस गया इसलिए सीमा नहीं बनाता है। तो अगर आपको मैप का थोड़ा अध्ययन है, हम करेंगे हालांकि अध्ययन इसका अच्छे से, एशिया पढ़ेंगे, तो म्यांमार से बना रहा है। तो जो सीधे सीधे तीन है देश, म्यांमार, थाईलैंड और कौन सा, यस इंडोनेशिया, तो तीन देश ये हो गए, तो चार वो हो गए और तीन क्या हो गए, तीन देश ये हो गए। तो टोटल जो है सात देशों से जो है भारत जलीय सीमा बनाता है। वो याद रहेंगे, फंसेंगे कहाँ लोग, यस इसमें, ओके। देखिए यहाँ तक भी बना रहा है, ये बना रहा है इधर से, ये म्यांमार की यहाँ तक हो गई, उसके बाद इसकी सीमा यहाँ तक हो गई, इधर फिर अंडमान की शुरू हो गई, और ये फिर ये इधर यहाँ तक इंडोनेशिया की है और उसके ऊपर अंडमान की है, ठीक है। तो तीनों देश याद रहेंगे, नाम बता दीजिए एक बार, बोलिए, यस बोलिए, नाम बताइए, यस म्यांमार, थाईलैंड और यस इंडोनेशिया, ठीक है जी। अब देखिए रेखाएं, रेखाएं, रेखाएं देखते हैं। और देखिए जो रेखाएं हैं, एक है हमारी है जो सबसे पुरानी रेखा अगर बात करें, जो अठारह सौ छियानवे में, अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ छियानवे का मतलब है जब कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था और उसमें जो अध्यक्ष थे रहीमतुल्ला सियानी थे, और उसमें पहली बार वंदे मातरम कांग्रेस अधिवेशन में गाया गया। अब देखिए पहली बार गाया गया, महत्वपूर्ण क्यों है, क्योंकि उस समय अध्यक्ष मोमडन थे रहीमतुल्ला सियानी। तो उसी समय, उसी समय एक भारत और, भारत और अफगानिस्तान के बीच एक रेखा खींची गई और वो रेखा थी ये, और इस रेखा का नाम क्या था, यस, अठारह सौ छियानवे में इस रेखा का नाम था डूरंड।
ओके, इस रेखा का नाम क्या था? यस, डूरंड रेखा। तो बस आपको बहुत ज़्यादा सरदर्द करने की ज़रूरत नहीं है, आपको इतना ध्यान रखना है डूरंड रेखा है। ओके, अठारह सौ छियानवे में है और आज की डेट में डूरंड रेखा हो गई अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में। ओके, थोड़ा सा बहुत ही माइनर सा यहाँ टच होता है और वो भी ये वाला क्षेत्र भारत के, भारत पर इसका कब्जा भी नहीं है, ये पाकिस्तान के कब्जे में है। ओके, और एक है हमारी उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ चौदह देखिए उन्नीस सौ चौदह का मतलब है यानी कि जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था, तो ये वाली जो रेखा है देखिए ये वाली है, यानी कि अरुणाचल प्रदेश वाली, ये वाली, ये ये कौन सी है? यस, मैकमोहन रेखा। कौन सी है जी बोलिए जरा? यस, मैक मोहन रेखा, ये मैकमोहन रेखा है। और वास्तव में अगर उस समय बात करें, देखिए उन्नीस सौ पचास में चाइना ने तिब्बत पर अटैक किया था और जो ये मैकमोहन रेखा खींची गई, ये खींची गई उन्नीस सौ चौदह में। ठीक है, यानी कि उस समय यहाँ पर क्या था? तिब्बत। तो वास्तव में अगर इस रेखा की बात करें तो ये जो रेखा थी तिब्बत और भारत के बीच थी, तिब्बत, ये तिब्बत और भारत के बीच रेखा थी। लेकिन चूंकि चाइना ने तिब्बत पर अधिकार कर लिया जबरन, तो भी रेखा हो गई भारत और चाइना के बीच। एक है रेड क्लिफ, रेड क्लिफ आपको पता ही है, सर रेड क्लिफ ने खींची थी और ये भारत पाकिस्तान का जब विभाजन हुआ ये उस समय खींची गई रेड क्लिफ। ओके, और रेड क्लिफ पता ही है आपको, ये उन्नीस सौ यस सैंतालीस में। तो ये वाली हो गई रेड क्लिफ। रेड कौन सी? यस, रेड क्लिफ। एक हाँ, एक लास्ट पॉइंट, और देखिए एक है पटकाई की पहाड़ियाँ। देखिए जो म्यांमार है ना, म्यांमार, देखिए म्यांमार, म्यांमार है और हिमालय जो माउंटेन है ना, देखिए हिमालय माउंटेन यहाँ से ऐसे करते करते ऐसे करते करते अगर बात करें तो यहाँ ऐसे टर्न हो जाते हैं और ये, ये भी हिमालय ही है। और हिमालय ऐसे टर्न होते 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 ये सीधे सीधे ये समुद्र में मिल जाते हैं और द्वीप के रूप में, क्योंकि समुद्र का लेवल बढ़ रहा है, ठीक है ना, तो ये द्वीप के रूप में दिखते हैं। एक्चुअली जो अंडमान निकोबार के जो बिंदु है ना, वो कहीं ना कहीं हिमालय पर्वत का ही भाग है जो डूबा हुआ है। ओके, तो अगर आपसे पूछा जाए भारत और म्यांमार को कौन सी पहाड़ियाँ अलग करती हैं, यानी कि ये जो ये वाली है, ये वाली कौन सी पहाड़ियाँ अलग करती हैं, तो आपको आंसर देना होगा पटकाई। कौन सी वाली? यस, पटकाई की पहाड़ियाँ। तो पटकाई की पहाड़ियाँ अगर पूछे तो यहाँ लिख देते हैं, देखिए पटकाई की पहाड़ियाँ पूछे तो म्यांमार और किसके बीच है? पटकाई पटकाई। दरअसल यहाँ थोड़ा टेररिस्ट वाला एरिया है तो ये पटकाते रहते हैं, बम पटकाते रहते हैं इस एरिया में, ठीक है ना। हालांकि अभी तो शांत है मामला, लेकिन काफ़ी वर्षों तक यहाँ पर जो है आतंकवादों का आतंक जो आतंकवाद रहा और काफ़ी हिंसा होती रही। अच्छा ठीक है, ये तो पढ़ाई की बात थी। एक बात और मुझे आपके साथ शेयर करनी थी, वो ये है, देखिए हम तभी तक ज़िंदा हैं जब ये तक ये पर्यावरण ज़िंदा है और ये जो हमारे हैं पक्षी ज़िंदा हैं, ठीक है। अगर पक्षी सारे मर गए, क्योंकि पक्षी क्या होते हैं, फ्रूट्स खाते हैं, बीज खाते हैं और फिर इधर उधर उनको फैला देते हैं मलमूत्र के माध्यम से, तो वहाँ और ट्री उग जाते हैं। अगर ये पक्षी ख़त्म हो गए तो पर्यावरण ख़त्म हो जाएगा और हम सभी लोग ख़त्म हो जाएंगे। तो मेरा मात्र आपसे इतना निवेदन है, जब भी हम खाना खाएं, जब भी आप लोग खाना खाएं तो एक टुकड़ा पक्षियों के नाम का रख दें, ठीक है, और अपनी छत पर या जहाँ भी आपको उचित लगे, जहाँ पर पक्षी उसको खा सके, वहाँ उनको खिला दें। बस मात्र मेरा ही आपसे निवेदन है। तो ठीक है, समापन करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट विषय के साथ। तो इसी के साथ नमस्कार और जय हिंद, जय भारत।